क्रोध क्या है इसके बारे में आज आप में बात करेंगे हलो दोस्तो एपी माइन ट्रेनिंग सेंटर की तरफ से मैं आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ मेरा नाम अबेकुमार मैं मैं मेंटल हेल्थ काउंसलर किसी ने मेरे को पुछा था कि सर गुसे के बारे में कोई वीडियो मनाईे क्रोध के बारे में बड़ा बदा दीजिए तो आज क्या session मेरा उन्हीं लोगों के लिए है जिनोंने मेरे को ये कमेंट में कहा था उनका question मेरे पास सरीकार हो चुका है और उसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं तो क्या होता है कि उन्होंने पुछा था कि गुस्से के बारे में कुछ बताईए कुछ techniques बताईए गुस्सा क्या होता है कि हमारी पांचो ग्यानेंदरियां कोई न कोई काम करती रहती है और उसी से ही हमारे emotion बनती है और emotion से हमारी feelings बनती है feelings हमारी अच्छे भी हो सकती है, बुरी भी हो सकती है, गुस्से वाली भी हो सकती है यह एक feelings है छोटी सी जो हमारे emotion पे होता है और emotion हमारा किस तरीके से create होगा emotion हमारा जो प्रकरति के साथ हमारा उधीपन किरिया है उससे emotion create होगा अब इसमें क्या होता है कि हमारे अंदर जो हमारी प्राचिन धारनाए जो भी हमारे belief system हमारे बने हुए है उन विचारों के according हमें जबाब ने मिल पाना इसी चीज़ का एक example है कि हमारे अंदर हमने कोई चीज़ भर रखी है x y z हमने कोई भी information अपने अंदर put कर रखी है तो उसके according हमें जबाब ने मिल पाना feelings का emotion का आपस में adjustment नहीं हो पाता तो इसी वजह से हमें गुसा आने लगता है अब क्या होता है कि गुसा बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि गुसा आते हैं तो वो परिशान हो जाते हैं बुरी तरह से चिलाने लग जाते हैं mentally रूप से disturb हो जाते हैं और बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं कि उन्हें गुसा आता है वो उसे अंदर ही दबा लेते हैं अब चीजें दोनों ही उनके लिए नकारात्मक है जो पहली stage बताई थी वो भी खतरनाक है और दूसरी बताई थी यह उससे भी खतरनाक है कि लोग क्या सुचते हैं कि चलो ठीक है मेरे को गुसा तो आता है पर मैं उसे अंदर दबा लेता हूँ कोई tension वाली बात है नहीं सबसे ज़्यादा tension वाली बात यही है कि आपने गुसे को दबा लिया है गुसे को कभे भी नहीं दबाना चाहिए या तो आप उससे satisfy हो जाए या तो आप उसको clear कर ले या फिर आप इसको कहीं पे निकाल दे अब निकालने के बारे में तो अगले वीडियो में बात करेंगे satisfaction के बारे में इसी वीडियो में बात कर लेते हैं कि satisfaction किस तरिक्के का चाहिए या तो आप अपने जो भी information पुट हुई है जो भी information आपको मिली है उसके हिसाब से आप adjust कर लीजिए उसके according चल लीजिए या फिर आप उस गुसे को कहीं निकाल देजिए ये दोनों चीज करने आपके लिए जरूरी है अगर आप दोनों में से किसी भी option को नहीं चुनते हैं तो ये आपके लिए खतरनाक हो सकता है और आगे चलके ये बहुत बड़ी मुसीबत आपके लिए बन सकता है नॉर्मली मेरे पास ऐसे 5 से 7 केसी हो चुके हैं जिनका गहन स्टडी से हमारी जो टीम है उसने इसके पीछे बहुत सारा effort लगाया है जो गुसा था वो आज से 10 साल बाद में इतना बहंकर नुपसान दे रहा है स्टोरी तो मैं उनकी आपके साथ शेर नहीं कर सकता बट ये केसीज ऐसे हमें बहुत सारे मिले हैं और उनकी ये स्टडी के मुताबिक में ये पता भी चला है तो आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही अगले वीडियो में बात करेंगे गुसे को किस तरीके से निकाला जाता है इसके बारे में अगले वीडियो में बात करेंगे प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मेरे वीडियो को लाइक करें शेर करें, कमेंट करें धन्यवाद